दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हिंदी मीडियम के नंबर चैनल SHUBHAM CLASSES में। जैसा कि जानते हैं मेरा नाम सुनील चौधरी है। इंतजार की घड़ियां हुई खत्म, हाफ ईयरली है सर पे, और एक चैप्टर जो बार बार कहा जा रहा था सर प्लीज चैप्टर चार को आप पढ़ा दीजिए, उसके बाद जल्दी से रिवीजन करा दीजिए। तो बिल्कुल बच्चों जैसा आप कहेंगे वैसा हम कहेंगे, क्योंकि ये बैच आपका है जीरो से हीरो। तो अगर हम इस चैप्टर की बात करें तो चैप्टर का नाम क्या है? रासायनिक बलगतिकी। अगर कोई बच्चा मेरा इंग्लिश वाला देख रहा है तो याद करिएगा चैप्टर फोर इज एक्सप्लेन क्या? केमिकल काइनेटिक्स। अगर आप देखोगे आपके board exam में इससे लगभग पांच मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं। जैसा कि जान रहे हो कोविड पेंडेमिक का सिचुएशन है, उसकी वजह से थर्टी परसेंट टॉपिक रिड्यूस कर दी गई है जो आपके सामने ये है। अगर हम उन टॉपिकों की बात करें जो हमारे रिड्यूस सिलेबस के हैं तो इनको जरा नोट डाउन कर लेना। हाँ, इनके कुछ कुछ पॉइंट ओरली हम आपको बता देंगे और वो आपके नॉलेज को बढ़ाएगा, ठीक है। लेकिन इस टॉपिक पे ज्यादा कॉन्सेंट्रेट नहीं करना है, बस एक सरसरी निगाह से पढ़ लेना है, आएगा तो सही, नहीं आएगा तो, तो सही। क्योंकि बहुत सारे प्री board exam में स्कूलों ने क्या किया, ऐसे क्वेश्चन को भी board exam में दे दिया जो नहीं आने वाले थे। अब हमारे बच्चे परेशान, सर ने तो पढ़ाया ही नहीं, अब मार्क्स कम आ गए। तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, वो मार्क्स आपके एनुअल एग्जाम में नहीं जुड़ेंगे। लेकिन कहा जाता है ना कि हर चीज का जो एक तरीका होता है वो सिस्टमैटिक होना चाहिए, तो हम बिल्कुल आपको सिस्टमैटिक वे में लेके चल रहे हैं। आइए आज की टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। आज का लेक्चर वन है। जैसा कि पूजा संजना का डिमांड था कि सर जल्दी से इस चैप्टर को पढ़ा दीजिए, क्योंकि ट्वेंटी के आसपास से उनके हाफ ईयरली स्टार्ट हो रहे हैं और भी बच्चों के स्टार्ट हो रहे हैं। तो बेटा सबको आपके हाफ ईयरली एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। आइए हम अपनी टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि है संगठन सिद्धांत की अवधारणा। अगर अवधारणा की बात करें तो इनकी अवधारणा को तीन भागों में बांटा गया है, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक। कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स को बस देखना है, बाकी इस पूरी पूरी टॉपिक को हमारे चैप्टर से रिड्यूस कर दिया गया। उसके बाद संक्रियण ऊर्जा, अगर कोई बच्चा इंग्लिश वाला है तो याद करेगा, क्या याद आ रहा है? एक्टिवेशन एनर्जी। संक्रियण ऊर्जा, जब किसी वेग से कोई इलेक्ट्रॉन एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो उससे उत्सर्जित जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती वो संक्रियण ऊर्जा थी। देख लीजिएगा, इसे शॉर्ट नोट बच्चा ई ए से दिखाया होगा, ओके। और मोस्ट इंपॉर्टेंट आरहेनियस समीकरण, आप देखोगे आपके प्रीवियस ईयर के एग्जाम में भी पूछा गया था और इसके समीकरण को याद कर लीजिएगा, क्योंकि आप सभी के पास एनसीईआरटी की बुक है। एनसीईआरटी के बुक में सात से आठ क्वेश्चन आर्हेनियस समीकरण पे बेस्ड है, तो बस उसे एक सरसरी निगाह से देखना है। जितनी चीजें हमारी जरूरत की है वो हम पढ़ेंगे, जितनी चीजें नहीं जरूरत है वो तो देखेंगे भी नहीं, है ना। <laughs> कोई बात नहीं, चलिए हम बात करें, वीडियो को बेटा पूरा जरूर देखिएगा। आज का वीडियो आपके हाफ ईयरली एग्जाम के लिए चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हंड्रेड परसेंट मार्क्स देखी जाएगा, ठीक है। तो चलिए,
दोस्तों जैसा आप सभी के एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, तो इसी को देखते हुए डाउटनट आप सबको सफल बनाने के लिए लेकर आए सफलता बैच। इस बैच में आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर लाइव पढ़ाएंगे, आपको पिछले साल के पेपर को सॉल्व कराया जाएगा, आपको नोट्स मिलेंगे, आपकी जो भी डाउट रहेंगे आप पूछ सकते हो, साथ में प्रैक्टिस पेपर और टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेंगे। इस बैच में क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक के बच्चे जुड़ सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश मीडियम के साथ में जेई एंड नीट के। इस बैच में जुड़ने के लिए आप सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपये में से जुड़ सकते हो और जो भी बच्चा इस बैच में जुड़ेगा उसे अगले साल के कोर्स भी बिल्कुल फ्री में मिलेंगे। तो ये मौका आपको दोबारा नहीं मिलेगा। जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं, अगर आपको इस बैच में जुड़ना है और अपनी तैयारी अच्छे से करना है तो आप इस नंबर पर कॉल करके जुड़ सकते हो। और आप सभी के लिए एक छोटा सा गिफ्ट मेरी तरफ से, अगर आप S H U B H ten जो कोड आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, अगर आप इस कोड को यूज़ करते हो तो आपके टोटल फीस से टेन परसेंट डिस्काउंट आपको देखने को मिलेगा। और जब भी आप इस नंबर पर कॉल करें तो आप इस कोड को जरूर बताएं ताकि आपकी फीस टेन परसेंट कम हो सके। तो जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं आज ही कोर्स को ज्वाइन करें और अपनी तैयारी शुरू करें।
जैसा कि आप मेरा नेचर जानते हैं, हम जब भी स्टार्ट करते हैं तो हमेशा इंट्रोडक्शन से बात करते हैं। तो आप कॉपी में हेडिंग बना लीजिए, बहुत अच्छे से परिचय। अगर कोई बच्चा इंग्लिश वाला देख रहा है तो बच्चा आप भी ज्वाइन हो जाओ जल्दी से। परिचय, किसका परिचय? रासायनिक बलगतिकी का परिचय। अगर आपको याद होगा तो it's a branch of physical chemistry. First, second, third and fourth chapter also included physical chemistry, मतलब भौतिक रसायन। तो जल्दी से कॉपी निकाल लीजिए, लिखिए भौतिक रसायन की वह शाखा, भौतिक रसायन की वह शाखा, जल्दी जल्दी बच्चा, क्या है?
भौतिक रसायन की वह शाखा, उसके बाद कॉमा दे दीजिए, जिसके अंतर्गत एकदम हम स्लोली स्लोली चल रहे हैं, आप भी साथ में लिखते हुए चलिए। अगर कोई डाउट्स होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या तो जितने भी बच्चे मुझे <coughs> टेलीग्राम पे इंक्लूड किए हैं आप अपने डाउट्स और क्वेश्चन को भेज सकते हैं। एक पूजा का क्वेश्चन था, sir vitamin B five I think B seven में कंफ्यूजन था, तो बेटा वो बहुत जगह बुक में देखोगे अलग-अलग है। अगर फिर भी कोई डाउट होगा तो मुझसे जरूर डिस्कस करना, हम ऑनलाइन होते ही आपको आपके सारे क्वेश्चन का आंसर दे देंगे। तो क्या लिखा गया, जिसके अंतर्गत विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग, विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग, ठीक है, का निर्माण, का निर्माण और एकदम देखिए साफ साफ दिख रहा है ना, जल्दी से करिए तो, और उन पर विभिन्न भौतिक कारकों, उन पर विभिन्न भौतिक कारकों जैसे अभिकारी पदार्थों का सांद्रण, अभिकारी पदार्थों का सांद्रण, कॉमा लगाइए, सांद्रण, कॉमा ताप, कॉमा दाब, उत्प्रेरकों की उपस्थिति और उत्प्रेरकों की उपस्थिति आदि के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। आदि मतलब और भी सारी चीजें, ना कि आदि मर्चा वाला, <laughs> ठीक है, आदि के प्रभाव का का अध्ययन किया जाता है रासायनिक बलगतिकी कहलाती है। रासायनिक बलगतिकी कहलाता है। एक क्वेश्चन आता है कि इसको सबसे पहले देने वाले थे कौन, तो याद रखिएगा विल्हेमी। विल्हेमी ने सबसे पहले बताया था रासायनिक बलगतिकी के सिद्धांत की। अगर कोई बच्चा मेरा इंग्लिश वाला दिख रहा है तो जल्दी से कॉपी में आप नोट कर लीजिए इसको, <laughs> याद हो जाएगा 100%। The branch of physical chemistry, the branch of physical chemistry comma that is is that is curved with with understanding under दिख रहा है, समझ जाएंगे जी, understanding the rate of of chemical reaction. It is to be to be समझ में आ रहा है साफ साफ एकदम, चलिए कॉपी करिए। It is to be constructed with constructed with the direction in the process In the process by concentration, temperature, pressure and catalyst etcetera. चलिए हिंदी वाले इस बात को समझेंगे। ये छोटी सी पॉइंट है, अगर इसको पकड़ लेंगे तो 100% आपको ये चीजें समझ में आ जाएगी। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि रासायनिक बलगतिकी किसकी शाखा है, तो ये फिजिकल Chemistry मतलब भौतिक रसायन की शाखा है, जिसके अंतर्गत विभिन्न रासायनिक अभिक्रिया। सर रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है? बच्चा रासायनिक अभिक्रिया से तात्पर्य बस एक लाइन से है कि ऐसी क्रियाएँ जो परिवर्तित हो जाए, जैसे हाइड्रोजन ऑक्सीजन को मिलाया तो वो परिवर्तित होकर जल का निर्माण कर दी। याद हो गया? हाइड्रोजन ऑक्सीजन को मिलाया तो परिवर्तित होकर जल का निर्माण कर दी। ये किसके अंदर आएगी? तो ये रासायनिक अभिक्रिया के अंतर्गत आती है। ठीक है, इसमें होता है पदार्थों का सांद्रण, मतलब हाइड्रोजन ऑक्सीजन को मिलाया, ये होगी उसकी सांद्रता। उसके बाद है टेम्परेचर, कि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया को हम टेम्परेचर के द्वारा ही क्या करते हैं, परिवर्तित करते हैं। या एक लाइन में यह कह सकते हैं कि रासायनिक अभिक्रियाओं में जो परिवर्तन होता है वो दो स्वरूपों में होता है, एक ताप के द्वारा और दूसरा दाब के द्वारा। अगर ये नहीं होंगे तो नहीं होगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट उत्प्रेरक, जिसको इंग्लिश में कैटलिस्ट कहते हैं। सर उत्प्रेरक का कार्य क्या होता है? याद करिए, आपको जब डी ब्लॉक पढ़ा रहे थे तो वहां पे याद होगा आपको, उत्प्रेरक का कार्य बस यही कि रासायनिक अभिक्रिया की दर को या तो बढ़ा दे या तो घटा दे। जैसे अगर एक उत्प्रेरक का एग्जाम्पल दे तो आपको याद आएगा निकिल, जो निकिल उत्प्रेरक है वो वनस्पति तेल से वनस्पति घी में परिवर्तन के लिए यूज किया जाता है। मतलब वनस्पति तेल को बहुत तेजी से घी में परिवर्तित करने की क्रिया किसके द्वारा होती है? तो किसके द्वारा होती है? निकिल के कारण होती है। बताइए क्या यहां तक मेरे बच्चों को समझ में आ गया? ठीक है, आगे बढ़ा जाए। चलिए एक छोटा सा नोट लिखिए बेटा, रासायनिक अभिक्रियाएं भिन्न भिन्न वेगों से संपन्न होती हैं। ठीक है, अतः वेग के आधार पर रासायनिक अभिक्रियाओं को, अतः वेग के आधार पर रासायनिक अभिक्रियाओं को निम्न तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। निम्न तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। जैसे, चलिए भाई ऐसे लिख लीजिए, वन टू थ्री, ठीक, तीन कॉलम बना लीजिए। अगर नहीं दिख रहा हो तो बताइएगा, हम थोड़ा सा इधर उधर कर देंगे। पहला, तात्कालिक या आयनिक अभिक्रियाएं। पहला लिखिए, तात्कालिक या आयनिक अभिक्रियाएं। दूसरा, अतिमंद अभिक्रियाएं, अति मंद अभिक्रियाएं। और तीसरा है मंद अभिक्रियाएं। अभिक्रियाएं। चलिए बच्चों इंग्लिश वाले लिख लीजिए। जैसा कि पहला है मंद, सॉरी तीसरा है मंद अभिक्रियाएं। मंद को इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्लो रिएक्शन। मतलब ऐसे अभिक्रियाएं जिनको होने में काफी लंबा समय लगे, उसे कहा जाए क्या? मंद अभिक्रियाएं। जैसे आपको यह कहा जाए कि लोहे में जंग एक दिन में तो नहीं लगता, काफी दिन लगता है, तो उसे हम कह सकते हैं क्या? मंद अभिक्रियाएं। अति मंद मतलब वेरी स्लो रिएक्शन। जैसे आप सोचो आपकी मम्मी के पास सोना चांदी है या आपके गले में सोने की चैन है, काफी लंबे समय बाद वो धीरे धीरे काली होने लगती है। तो आप जानते हैं काली होने का कारण जंग लगना। तो वो जंग कैसे लगा? तो जंग लगना भी एक क्या है? रासायनिक अभिक्रिया। अब क्वेश्चन पूछेगा कौन से प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया? तो अति मंद अभिक्रिया है। क्लियर? आगे चला जाए। तात्कालिक, तात्कालिक को कहते हैं इंस्टाटेनियस, या इसी को कह सकते हैं क्या? आयनिक अभिक्रिया। जैसे सोचिए कि सोडियम क्लोराइड बनाएँगे तो प्लस और माइनस होगा। क्या प्लस और माइनस होगा? सोडियम मतलब Na जो है वो प्लस होगा, और दूसरा क्लोरीन, क्लोरीन जो है वो क्या होगा? माइनस होगा। तो इस प्रकार हम लोगों ने रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग को तीन भागों में बांट दिया। ऐसी अभिक्रिया जिसको होने में लगभग बहुत कम समय लगे, जैसे पेपर में आग लगा दो तो तुरंत जल जाएगा, तो वो एक भी रासायनिक अभिक्रिया है। अब क्वेश्चन बनेगा तीनों में से कौन, तो कौन? तात्कालिक। एक छोटा सा आपका होमवर्क है, दो दो उदाहरण दीजिए, मतलब दो उदाहरण आपको तात्कालिक अभिक्रिया के देने हैं, दो उदाहरण आपको अतिमंद अभिक्रिया का देना है और एक उदाहरण आपको मंद अभिक्रिया का देना है। बताइए अगर यहाँ तक क्लियर है तो कमेंट बॉक्स में क्लियर लिखिए, या फिर हम बोले आपको सम, और अच्छे समझाने की कोशिश करें, वरना हम लोग क्या करते हैं आगे बढ़ते हैं अपनी अपनी टॉपिकों में। तो सबसे पहली वाली आप हेडिंग बनाइएगा बच्चा, क्या? तात्कालिक या आयनिक अभिक्रिया। बताइए समझ में आ रहा है अच्छे से? अगर डाउट होगा तो बताइएगा।
और जैसे कि आप जान रहे हैं किसी का हाफ ईयरली 15 नवंबर से, किसी का हाफ ईयरली 20 नवंबर से, तो आप बस एक बार कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम पे मुझे मैसेज कीजिएगा, हम लोग का जो कोर्स है वो आपके हाफ ईयरली तक पूरा हो गया है कि नहीं। अगर हो गया है तो अभी एक वीडियो में आपको बताया गया था कि कैसे आप हाफ ईयरली की तैयारी करें किन चैप्टरों से। अगर नहीं आएगा तो बताइएगा, हम और अच्छे समझाने की कोशिश करेंगे कि आपके मार्क्स 95 प्लस के आसपास हो Chemistry में। ओके, तो चलिए पहली वाली हेडिंग आप बना लिए होंगे, तात्कालिक या आयनिक अभिक्रियाएं। लिखिए बेटा, वे अभिक्रियाएं जिसका वे अभिक्रियाएं वे अभिक्रियाएं जिनका वेग इतना अधिक होता है कि जिनका वेग इतना अधिक होता है कि उसे सामान्य विधि के द्वारा मापा नहीं जा सकता, उसे सामान्य विधि के द्वारा मापा नहीं जा सकता, मापा नहीं जा सकता। तात्कालिक या आयनिक अभिक्रिया कहलाता है। जल्दी जल्दी एक एग्जाम्पल कर ले लें। आइए बेटा एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। लिखिए उसमें, जैसे सोडियम क्लोराइड की क्रिया सिल्वर नाइट्रेट से कराने पर कराने पर सिल्वर क्लोराइड एवं सोडियम नाइट्रेट प्राप्त होता है। चलिए, आपके लिए एक छोटा सा क्लास वर्क है, आप इसका रासायनिक समीकरण लिखिए। देखिए कौन सबसे पहले भेजता है। दो मिनट का टाइम दे रहे, जल्दी से इसको कॉपी करिए, अगर डाउट होगा तो बताइएगा मुझे। फास्ट फास्ट, अगर कोई डाउट होगा तो बताइएगा बच्चा, नहीं आएगा तो भी बताइएगा, हम आपको बताएंगे फिर से। फास्ट बच्चा, रासायनिक समीकरण बना के भेजिए नीचे। चलिए हम ही बताते हैं। देखिए आप लोगों के पास है क्या, आप लोगों के पास है सोडियम क्लोराइड मतलब NaCl। अब मेरे बच्चे बहुत अच्छे से जानते हैं कि सोडियम प्लस में होता है और माइनस में क्लोरीन होता है। दूसरा है सिल्वर नाइट्रेट, ये देखो क्या AgNO3, इनकी क्रिया हुई और इनकी क्रिया से क्या बना, क्या बना भाई, सिल्वर क्लोराइड मतलब AgCl, और क्या बना, सोडियम नाइट्रेट मतलब NaNO3। बताइए Sodium chloride, silver nitrate, silver chloride और NaNO3। Sir इसको आयन से कैसे समझेंगे? तो आयन से ऐसे समझिए कि सोडियम प्लस में, ये माइनस में, ये प्लस में और पूरा का पूरा NO3 minus में, तो प्लस वाला हमेशा माइनस के पास जाएगा, इसीलिए NaNO3 मिलकर सोडियम नाइट्रेट बना। ये प्लस में, ये माइनस में, तो प्लस वाला पहले लिखिए, देखिए लिखा है Ag और माइनस वाला बाद में AgCl। क्या ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई? तो बोलिए यस सर, फिर आगे चलें। ओके, चला जाए। चलिए दूसरे पे आते हैं। क्या था भाई? अति मंद अभिक्रिया। ठीक, अति मंद अभिक्रिया। लिखिए, अभिकारकों के अणुओं के मध्य, अभिकारकों के अणुओं के मध्य, मतलब जो क्रिया मिला रहे, जैसे सोडियम क्लोराइड और हम लोग क्या है सिल्वर नाइट्रेट, तो ये एक प्रकार के क्या है अभिकारक, और उनसे जो बनता है वो उत्पाद होता है। बताइए ये बात सुनाई, अभिकारकों के अणुओं के मध्य होने वाली अभिक्रियाओं को, होने वाली, होने वाली अभिक्रियाओं को, अभिकारकों के अणुओं के मध्य होने वाली अभिक्रियाओं को अतिमंद अभिक्रिया, या इसी का बच्चा एक और नाम याद कर लीजिएगा, क्या, आणविक अभिक्रिया कहते हैं। आइए एक उदाहरण ले लिया जाए, जल्दी से हेडिंग बनाओ उदाहरण। जैसे आप कोई उत्प्रेरक ले लो, तो उत्प्रेरकों की उपस्थिति में हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन के संयोग से जल का निर्माण होता है। अब ये एक बैग नहीं होता, इसको काफी लंबा समय लगता है, होता है। जैसे हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन क्या टू एच टू दो दो चार, ये तो इनका निर्माण काफी लंबे समय में होता है, इसीलिए इसे क्या कह दिया, अति मंद अभिक्रिया। अब एक और है क्या, मंद अभिक्रिया, मंद अभिक्रिया। ये हेडिंग बना दो, ये हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। और जल्दी से आज के क्लास की थोड़ी सी रिवीजन कर लिया जाए। आज की जो टॉपिक स्टार्ट हुई है वो बिल्कुल नया नया फ्रेश चैप्टर स्टार्ट हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है रासायनिक बलगतिकी, जिसको इंग्लिश में केमिकल काइनेटिक्स के नाम से जानते हैं। ये 30% रिड्यूस है, ये आपके सिलेबस में नहीं आएंगे, इनको याद कर लीजिएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपका हाफ ईयरली एग्जाम अच्छे से होगा। अगर हम सबसे पहले अवधारणा की बात करें तो भौतिक रसायन की वह शाखा जिसके अंतर्गत विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग का निर्माण और उन पर विभिन्न अभिकारक कौन कौन से, जैसे सांद्रण हुआ, ताप हुआ, दाब हुआ, उत्प्रेरक हुआ, उनकी उपस्थिति में उनके प्रभावों का अध्ययन किया जाता है, उसी को कहते हैं क्या, रासायनिक बलगतिकी। इसके बाद रासायनिक अभिक्रिया भिन्न भिन्न वेगों से संपन्न होती है, अतः वेग के आधार पर तीन भागों में बांट दिया। क्वेश्चन बनेगा कि कितने भाग हैं, तो आप याद रखिएगा तीन। तात्कालिक, जिसको तीक्ष्ण के नाम से भी जानते हैं, अतिमंद और मंद। तात्कालिक वे अभिक्रियाएं जिनका वेग इतना अधिक होता है कि वे उसे सामान्य विधि के द्वारा माप नहीं सकते, ऐसे को ही कहा जाता है क्या, तात्कालिक या आयनिक। एग्जाम्पल में आप ले लो कि सोडियम क्लोराइड की क्रिया सिल्वर नाइट्रेट से कराया तो सिल्वर क्लोराइड और सोडियम नाइट्रेट बना। ये आपका है समीकरण। ये बात क्लियर। इसके बाद दूसरा अतिमंद अभिक्रिया है। अभिक्रियाओं के अणुओं के मध्य होने वाली अभिक्रियाओं को अतिमंद, अब चाहे अतिमंद अभिक्रिया कहे चाहे आणविक अभिक्रिया के बात एक है। जैसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिलाया तो किसका निर्माण हो गया, जल का। और तीसरा और अंतिम, इसका एक पहले होमवर्क याद रखिएगा, ये होमवर्क है, आपको दो दो उदाहरण दे रहे हैं इन तीनों के।
इसलिए एक ही दे रहे हैं। और आप नेक्स्ट हेडिंग बना दीजिए, मंद अभिक्रियाएं, ये हम लोग पढ़ेंगे कब, नेक्स्ट क्लास में। चलिए तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye. अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक इसे जरूर करिएगा। ये आपके हाफ ईयरली के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको बहुत केयरफुली पढ़िए। और अगर कोई भी डाउट्स हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में या टेलीग्राम पे मैसेज कीजिएगा। चलो, thank you so much, bye bye.